नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का। दोस्तों आप सभी लोग का Bihar SI Mains का प्रैक्टिस डेली बेस पे चलाया जा रहा है। यह आपका सेट नंबर पंद्रह का है, ठीक है, यानी पंद्रह नंबर का सेट है। इसके पहले का भी सेट अपलोड कर दिया गया है। मैं आप सभी लोगों से बोलूँगा कि जो आप सभी लोग का एडुटेरिया का वॉल्यूम टू अपलोड कर दिया गया है Bihar SI Mains का, उसको जाइए दोबारा रिवीजन कर लीजिए। और बात करेंगे कि जो अभी बीपीएससी छाछठवीं का जो अभी पीटी का अभी जो एडुटेरिया की तरफ से बुक लॉन्च किया गया, अगर आपका पॉसिबल है तो आप ज़रूर उसको एक बार लगाइए, ठीक है। उसमें अच्छा अच्छा क्वेश्चन दिया गया है, आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से देखा जाए तो समझ पा रहे होंगे, थोड़ा सा लेवल हाई है, एक बार उसको आप लगा लेंगे तो कहीं ना कहीं आपका जो प्रैक्टिस है वो बेहतर भी हो पाएगा, प्लस वहाँ से क्वेश्चन मतलब फंसने का चांस वहाँ से बन जाता है। तो हो सके तो मैं ही उसको प्रैक्टिस सेट करा दूंगा अगर समय मिला मेरे को तो, ठीक है। चलिए आज का सेट लगाते हैं। आप सभी लोग बताइएगा कि इस वाले प्रैक्टिस सेट में आप कितना स्कोर कर पा रहे हैं। पहला क्वेश्चन है कि वायु की गति निम्नलिखित के द्वारा नापी जाती है, यानी किसके द्वारा नापी जाती है? तो इसका उत्तर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, एनीमोमीटर के द्वारा मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू कहता है कि निम्नलिखित में से कौन जल को जीवाणु मुक्त करने हेतु प्रयुक्त होता है, बताइए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर आपका डी हो जाएगा, ओजोन, क्लोरो ऑक्साइड हो जाएगा और क्लोरेमीन हो जाएगा। तो आंसर आपका देखा जाए तो यहाँ पे डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित प्रजातियों में से कौन सी दांत वाली व्हेलों में विशालतम है? चलिए बताइए। तीसरे का आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, स्पर्म व्हेल हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा तीसरे का, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीएफएल का पूर्ण रूप पूछा गया, यानी सीएफएल का फुल फॉर्म क्या होगा? चलिए एक बार पढ़ लीजिए फिर आंसर करिएगा। सीएफएल, तो देखिए इसका आंसर आपका ए हो जाएगा, कॉम्पैक्ट फ्लोरिसेंट लैंप हो जाएगा। आंसर देखा जाए तो आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव कहता है कि निम्नलिखित बहुलकों में से किसका उपयोग ना चिपकने वाली कढ़ाई के निर्माण में किया जाता है, बताइए। पांचवा का उत्तर क्या होगा? तो इसका आंसर देखिए पांचवा का देखा जाए तो आपका टेफ्लॉन हो जाएगा, ए आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। अगला क्वेश्चन, डब्ल्यू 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 का पूर्ण रूप क्या है? ये तो सिंपल क्वेश्चन है, सभी को पता ही होगा। डब्ल्यू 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 देखा जाए तो इसका आंसर वर्ल्ड वाइड वेब हो जाएगा, वाइड वेब हो जाएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा, ठीक है। इस प्रणाली के प्रवर्तक ब्रिटिश विज्ञानी सर टिम बर्नर्स-ली थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक कृत्रिम उपग्रह कहता है कि एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? सातवां का उत्तर बताइए।
तो सातवां का उत्तर देखा जाए तो आपका सौर सेल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सौर सेल, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, जब बर्फ पिघलती है तब, जब बर्फ पिघलता है तब आयतन घट जाता है। आंसर आपका बी हो जाएगा आठवां का। जब बर्फ पिघलती है तो इसका आयतन घट जाता है और जब दर, द्रव बर्फ बनती है तो इसका आयतन बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसकी कोशिका, कहता है निम्नलिखित में से किसकी कोशिका में कोई एंजाइम नहीं होता है? क्वेश्चन नंबर नाइन, तो इसमें देखिए एंजाइम पूछा गया है तो देखा जाए तो इसका देखिए लाइकेन, विषाणु, जीवाणु, शैवाल तीनों में होता है, चारों में होता है। इसमें ऑप्शन आपका देखा जाए तो ई हो जाएगा, जो कि इसमें ई ऑप्शन दिया नहीं है। अगला क्वेश्चन है टेन, निम्न तत्वों में से किसमें न्यूट्रॉन नहीं होता है? बताइए। क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर देखिए हाइड्रोजन हो जाएगा। नोट करिएगा, हाइड्रोजन आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ग्यारह कहता है टाइग ट्राइग्लिसराइड क्या है? ट्राइग्लिसराइड, तो इसका आंसर देखिए वसा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? वसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आर्द्रता किस उपकरण से नापी जाती है? आर्द्रता बताइएगा। तो इसका बारह का उत्तर आप सभी को पता ही होगा, आपका हाइग्रोमीटर हो जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, कहता है कीट दंश से होने वाली खुजली किसके कारण होती है? बताइए। क्वेश्चन नंबर तेरह का उत्तर क्या होगा? तो इसका आंसर आपका ए हो जाएगा, फार्मिक अम्ल हो जाएगा। देखिए लाल चींटी, बर या फिर कीट के डंक आदि में आपको फार्मिक अम्ल देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी संस्था विदेशी व्यापार से संबंधित थी? चौदह नंबर का आंसर करिए। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा नाना देसी। करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से संथाल विद्रोह कब हुआ था? इनमें से पूछा गया है संथाल विद्रोह कब हुआ था, तो 1855 से लेकर छप्पन के बीच में हुआ था। आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, चीन की समाचार एजेंसी का क्या नाम है? चीन की समाचार एजेंसी का क्या नाम है? तो करेक्ट आंसर आपका आंसर सी हो जाएगा, new China news agency. Answer आपका सी हो जाएगा, न्यू चाइना न्यूज एजेंसी। अगला क्वेश्चन, आर्थिक नियोजन विषय है किसमें? तो देखिए आर्थिक नियोजन की बात करें तो यहाँ पे समवर्ती सूची हो जाएगा। सत्रह का आंसर यहाँ पे आपका सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अठारह, किसी देश की प्रति व्यक्ति आय प्राप्त की जा सकती है किससे?
तो यह आपका प्राप्त किया जा सकता है उपरोक्त दोनों में से, यानी जनसंख्या राष्ट्रीय आय से। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिटगांव शस्त्र छापामारी की योजना बनाई गई थी। तो ये बनाया गया था सूर्य सेन के द्वारा। देखिए सूर्य सेन ने अपने सहयोगियों सहयोगियों अनंत सिंह, गणेश घोष तथा लोकीनाथ बाउल के साथ मिलकर 1930 ईस्वी में चिटगांव शस्त्रागार लूट की योजना बनाई थी। अगला क्वेश्चन, रामोसी विद्रोह सही रूप में किस भौगोलिक इलाके हुआ था? बताइए। क्वेश्चन नंबर 19 का सॉरी 20 का आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर देखिए आपका डी हो जाएगा, पश्चिमी घाट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस क्षेत्र में राहुल राहुल सांस्कृत्यांग सांकृत्यायन 1920 के सहयोग आंदोलन में सक्रिय थे? 21, तो इसका आंसर आपका छपरा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? छपरा आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, किस अभिलेख में रुद्रदामन प्रथम की विभिन्न उपलब्धियां वर्णित है? बताइए। 22 का आंसर देखा जाए तो आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा? आपका जूनागढ़ हो जाएगा। याद रखिएगा जूनागढ़ आपका राइट आंसर हो जाएगा, सभी को क्लियर होना चाहिए। अगला क्वेश्चन, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो उत्तर आपका आत्माराम पांडुरंग हो जाएगा, ए आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 27वां अधिवेशन किस स्थान पर हुआ है? तो ये आपका देखा जाए तो बांकीपुर में हुआ है, आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी कब प्रदान की? बताइए। 25 का जब आप आंसर करेंगे ना तो आपका आंसर यहाँ पे आएगा ऑप्शन ए 12 अगस्त 1765। देखिए सम्राट शाह आलम द्वितीय और उसके उत्तराधिकारी नाम मात्र के सम्राट थे। वे अपने अभिशिष्टों, मराठों तथा अंग्रेजों के देखा जाए तो ये सब आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 क्या कहता है देख लेते हैं। कहता है कि जलियांवाला बाग में प्रदर्शन के लिए क्यों लोग जमा हुए थे? 26 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका यहाँ से हमेशा बनता है, कई बार एग्जाम में यही प्रश्न दोहराया गया है। तो देखिए आंसर आपका बी हो जाएगा, किचलू तथा सत्यपाल के बंदी बनाने के प्रति विरोध करने के लिए। आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। देखिए रोलेट एक्ट का विरोध करने के कारण पंजाब के दो लोकप्रिय नेता डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू को बिना कारण 9 अप्रैल 1919 को गिरफ्तार कर लिया गया। 13 अप्रैल 1919 को वहां की जनता पुलिस दमन तथा इन दो नेताओं के गिरफ्तारी के विरोध में एकत्रित हुए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, महावीर स्वामी का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो इनका जन्म कहाँ पे हुआ था? तो कुंडल ग्राम में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजा राम मोहन राय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी कौन से सन में? तो ये आपका किया गया था 1828 ईस्वी में, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि अमृत बाजार की पत्रिका की स्थापना किसने की? अमृत बाजार, तो इसका आंसर देखा जाए 29 का, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा? 29 का देखा जाए तो आपका शिशिर कुमार घोष हो जाएगा, आंसर आपका यहाँ पे डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अकबर के शासनकाल में टोडरमल संबंधित थे, किससे संबंधित थे बताइए। क्वेश्चन नंबर 30 का उत्तर क्या होगा? तो देखिए भू राजस्व सुधार हो जाएगा, आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कल्हण द्वारा रचित राजतरंगिणी में है, आंसर करिए 31। तो इसका आंसर हो जाएगा आप सभी लोग का कश्मीर का इतिहास। क्या हो जाएगा? कश्मीर का इतिहास आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था? प्रथम विश्व युद्ध कब शुरू हुआ था बताइए, आंसर क्या होगा इसका 32 का। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा 1914 ईस्वी में, याद रखिएगा, आंसर आपका सी हो जाएगा। द्वितीय विश्व युद्ध का प्रारंभ किस वर्ष में हुआ था? 33, तो उन्नीस सौ उनतालीस, याद रखिएगा उन्नीस सौ उनतालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 34 क्या कहता है कि निम्न में से कौन सी प्रार्थना समाज की मांग नहीं थी? तो इसका आंसर देखिए अस्पृश्यता की समाप्ति, करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे 34 का देखा जाए तो डी हो जाएगा। प्रार्थना समाज की स्थापना वर्ष अठारह सौ सड़सठ में मुंबई में आचार्य केशवानंद सेन की प्रेरणा से महादेव गोविंद रानडे, डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग के द्वारा यहाँ पे किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली चलो का नारा दिया गया था, किसने दिया? तो इसका उत्तर आपका एस सी बोस ने हो जाएगा, यानी ए आंसर हो जाएगा सभी लोगों का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिंबिसार किस वंश का राजा था बताइए? बिंबिसार किस वंश का राजा था? ट्वेंटी, थर्टी सिक्स का, तो इसका आंसर ए हो जाएगा हर्यक वंश का। अगला क्वेश्चन, स्वेज नहर के बन जाने के पश्चात भारत और यूरोप के मध्य की सामुद्रिक जो सामुद्रिक दूरी है वो कितनी कमी आई है? तो आंसर देखा जाए तो आपका 37 का ऑप्शन बी हो जाएगा 7000 किलोमीटर, याद रखिएगा बी आंसर हो जाएगा। नेलांग घाटी किस राज्य में स्थित है? नेलांग घाटी, तो आंसर देखा जाए तो आपका उत्तराखंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उत्तराखंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 39 के दक्षिण पश्चिम मानसून काल में निम्नलिखित स्थानों में से सबसे कम वर्षा कहां पर होती है बताइए?
कहाँ पर होता है? तो इसका आंसर आप सभी लोग को नोट करिएगा, 39 का उत्तर आपका यहाँ पे चेन्नई हो जाएगा। इसमें देखिए आपका सूची वन और सूची टू को सुमेलित करके बताना है 40 का। तो देखिए अष्टमुड़ी देखा जाए तो आपका चला जाएगा केरल में, पुलिकट आपका चला जाएगा तमिलनाडु में, और रूपकुंड आपका देखा जाए तो उत्तराखंड में चला जाएगा, और सूरजकुंड देखा जाए तो आपका हरियाणा में चला जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 41 कहता है कि निम्नलिखित में से किस उद्योग की अवस्थिति के लिए कच्चे माल की उपलब्धि मूल कारक नहीं है? बताइए 41। तो इसका आंसर आपका सी हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स हो जाएगा। याद रखिएगा सी आपका राइट आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। अगला क्वेश्चन है, कहता है कि निम्नलिखित आर्द्र क्षेत्रों में किन्हें रामसर का दर्जा प्राप्त है? ऑप्शन आपके सामने है, एक सेकेंड, अब आपके ऑप्शन सामने है, बताइए 42 का उत्तर क्या होगा? तो इसका आंसर देखिए सभी हो जाएगा, यानी चिल्का झील, लोकटक, केवलादेव, बुलर, ये सब आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा 42 का। ठीक है, आप सभी लोग याद रखिएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कहता है देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस सागर में लवणता सबसे अधिक है? तो सबसे अधिक देखा जाए तो आपका मृत सागर हो जाएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा। अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में, द्वीप समूह से सबसे अधिक ऊंचाई वाली चोटी कौन सी है? तो आंसर आपका 44 का देखा जाए तो सैडल पिक हो जाएगा, ए आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन, पोर्ट ब्लेयर के समीप की प्रसिद्ध ब्लेयर्ड प्रवाल भित्ति मृत हो रही है। तो 45 का आंसर देखा जाए तो अत्यधिक जहाजरानी के कारण, आंसर आपका यहाँ पे बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 46 कहता है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक प्रतिशत क्षेत्र वनों के अंतर्गत पाया जाता है? तो 46 का जब आप आंसर करेंगे तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? मिजोरम हो जाएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित नगरों में अलकनंदा एवं भागीरथी कहाँ मिलकर गंगा नदी बनाते हैं? बताइए 47 का आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर आपका देवप्रयाग हो जाएगा। देखिए गंगा नदी का उद्गम उत्तराखंड के उत्तरा, उत्तरकाशी जिले में गोमुख के निकट गंगोत्री हिमानी है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, कहता है कि भारत का अधिकतम गेहूं उत्पादन राज्य कौन सा है? तो आंसर आपका उत्तर प्रदेश हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे अधिक कॉफी उत्पन्न करने वाला राज्य आपका कौन सा है?
तो आपका कर्नाटक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कर्नाटक। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहता है भाखड़ा नांगल किस नदी पर बनाया गया है? भाखड़ा नांगल तो ये आपका बनाया गया है सतलज नदी पर। कहाँ पे? सतलज नदी पर। इस परियोजना का अगर निर्माण देखा जाए तो 1948 में हुआ था। यह परियोजना पंजाब, हरियाणा और राजस्थान की संयुक्त परियोजना है। भारत का सबसे बड़ा कपास उत्पादक कौन सा है? तो आंसर आपका महाराष्ट्र हो जाएगा। क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट का मिलन स्थल कौन सा है? तो इसका आंसर आपका नीलगिरी हो जाएगा। याद रखिएगा, बी आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन 53, सुंदरवन क्षेत्र में बताना है। सुंदरवन, तो देखिए ये सघन मैंग्रोव वन है। आंसर आपका देखा जाए तो डी हो जाएगा 53 का। देखिए सुंदरवन क्षेत्र सघन मैंग्रोव वनों के लिए प्रसिद्ध है। मैंग्रोव के वृक्ष की जड़ें जालीदार होने के कारण तटीय मिट्टी का कटाव रोकने एवं सागरीय लवणों को रोकने में सक्षम होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में निम्नलिखित भौतिक, कहता है कि भारत में निम्नलिखित भौतिक विभाजक हैं, बताइए। 54, तो पर्वत, पठार, मैदान। करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन से देश की सीमा भारत की सीमा से नहीं लगती है? 55, तो इसका आंसर देखिए आपका ताइवान हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ताइवान, याद रखिएगा सभी लोग। अगला क्वेश्चन, इनमें से राज्यपाल का अध्यक्ष कौन है? सॉरी माफ कीजिएगा, इनमें से राज्यसभा का अध्यक्ष पूछा गया है। कभी कभी थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है पढ़ते पढ़ते, ठीक है, कोई इशू नहीं है, आप सभी लोग आंसर करिए 56 का। तो देखिए इसका आंसर आपका उपराष्ट्रपति हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है? 57, तो संविधान की प्रस्तावना को भारतीय संविधान का आत्मा कहा जाता है, आप सभी लोग याद रखिएगा, ठीक है। जबकि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों की अधिकार को संविधान की आत्मा माना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के आधारभूत ढांचे के सिद्धांत को स्पष्ट किया है किसमें? तो ये आपका स्पष्ट किया है केशवानंद भारतीय वाद 1973, याद रखिएगा सभी लोग। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यटन अपना पद धारण करता है?
तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर आपका भारत का महान्यायवादी हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस जीव का रक्त सफ़ेद होता है, यानी उसका जो खून होता है वो सफ़ेद होता है किसका? तो I think मैंने ये क्वेश्चन आपको पहले ही करवा चुका हूं, तो आपका आंसर यहाँ पे तिलचट्टा हो जाएगा, बी आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से किस एक के अंतर्गत विधान परिषद की स्थापना या फिर समाप्ति की व्यवस्था की गई है? बताइए। तो इसका आंसर हो जाएगा 169, यानी एक सौ उनहत्तर आप सभी लोगों का आंसर यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के निम्नलिखित राष्ट्रपतियों में से कौन ट्रेड यूनियन आंदोलन से संबंध रहा है? बताइए। 62, तो आंसर आपका यहाँ पे वी, वी वी गिरी हो जाएगा, ए आंसर हो जाएगा सभी लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस प्रांत में सर्वप्रथम साम्यवादी सरकार की स्थापना हुई थी? चलिए सभी का आंसर यहाँ पे सही आना चाहिए। तो इसका आंसर आपका 63 का देखा जाए तो केरल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? केरल आपका आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति को अधिकार है कि वह किसी बिल पर अपनी अनुमति रोक ले? तो इसका आंसर अनुच्छेद 111 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में निम्नलिखित में से कौन सा देश स्थायी सदस्य नहीं है? तो आंसर आपका यहाँ पे जापान हो जाएगा। क्या हो जाएगा? जापान, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संसद को अंतर्राष्ट्रीय समझौता को लागू करने के लिए विधि निर्माण करने की शक्ति प्रदान करता है? बताइएगा आंसर। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? अनुच्छेद दो तिरपन हो जाएगा, यानी दो सौ तिरपन। नोट करिएगा सभी लोग। किस वर्ष झारखंड राज्य का, यानी किस वर्ष झारखंड राज्य अस्तित्व में आया था? यह तो सभी को पता ही है। सड़सठ का आंसर आपका 2000 हो जाएगा, यानी 2000 में झारखंड पूर्वी भारत का एक राज्य जिसे 15 नवंबर 2000 को बिहार, यानी देखा जाए तो 15 नवंबर को इसका स्थापना दिवस मनाया जाता है। हमारे संविधान के अनुसार राज्यसभा का कार्यकाल कितना होता है? तो इसका आंसर देखिए सप्ताह सॉरी समाप्त होने का विषय नहीं है, आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायती राज का चुनाव कराने हेतु निर्णय किसके द्वारा लिया जाता है?
तो ये आपका राज्य सरकार के द्वारा लिया जाता है। करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? 70। तो आंसर आपका नीति निर्देशक तत्व हो जाएगा। आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। भारत में पंचायती राज प्रतिनिधित्व करता है। 71। तो इसका आंसर देखिए उपरोक्त तो सभी हो जाएगा। शक्तियों का विकेंद्रीकरण, लोगों की हिस्सेदारी, सामुदायिक विकास, यानी देखा जाए तो आपका 71 का आंसर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सफलतापूर्वक कार्य करने हेतु पंचायत राज को पूरे सहयोग की जरूरत पड़ती है। तो इसका आंसर आपका स्थानीय जनता की हो जाएगा। ए आंसर हो जाएगा, सभी लोग नोट करिएगा। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा में कितने व्यक्ति मनोनीत किए जाते हैं बताइए। तो इसका आंसर देखिए 12 हो जाएगा। आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, थर्मस फ्लास्क में लंबे समय तक त, लंबे समय तक तरल गर्म या ठंडा रहता है क्योंकि उष्मा की कोई हानि तथा प्राप्ति नहीं होती है। तो 74 का आंसर देखा जाए तो ए बी दोनों हो जाएगा, संचालन, संवहन एवं विकिरण हो जाएगा। भारतीय संविधान के जिस धारा के अनुसार विधानसभा का गठन है वह धारा पूछा गया है 75। तो इसका आंसर देखिए धारा 170 हो जाएगा। आंसर आपका यहाँ पे सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार संघ का कार्यकारी अध्यक्ष कौन होता है बताइएगा। 76 का उत्तर क्या हो जाएगा? इसका आंसर आपका हो जाएगा राष्ट्रपति। करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कहता है 97 कि निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र है बताइएगा। आंसर इसका क्या होगा 97। तो इसका आंसर देखिए कृषि हो जाएगा, ए आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहता है कि गांधीवादी अर्थव्यवस्था किस पद सॉरी किस पर आधारित है? तो ये आपका देखा जाए तो न्यास पर आधारित है। आंसर आपका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा संगठन विदेश व्यापार का संवर्धन करता है? तो आंसर आपका डी हो जाएगा, E C E C G C M M T C S T C. तो आंसर आपका डी हो जाएगा। अगला question, nuclear reactor time bomb का लेखक कौन है?
क्वेश्चन नंबर हंड्रेड का आंसर देखा जाए तो ताकाशी हीरोज हो जाएगा, आंसर आपका डी हो जाएगा। ठीक है, यानी देखा जाए तो आपका आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप सभी लोग का हंड्रेड क्वेश्चन समाप्त हो गया है। वीडियो को लाइक शेयर करिए और अपना कमेंट करके बताइए कि आप कितना स्कोर अभी तक कर पा रहे हैं। तो चलिए अगले क्वेश्चन सेट यानी हिंदी सेट में जल्द ही मिलते हैं।